दोस्तों एपीवाई के वारे में तो लगबग हर को यमता है जिसे अटल पैंसन योजना बोलते हैं आपको पता है इसके लिए एक जासे पांच यार की पैंसन स्कीम होती है जिसमें अगर आप लोगों में से किसी ने भी इसमें भाग ले रखा है वो उसमें किस तो गराप्र करते हैं तो क्या आपको यहां पर पता है कि आपको एक कार्ड भी आपके प्रोवाइट किया जाता है अगर आपको नहीं पता है तो यह वीडियो बिल्कुल आपके लिए आप इस वीडियो को पूरा देखिए आपको मैं बता हुआ कि कार्ड कैसे मिलता है कहां से मिलता है और जो भी आपने Pasundra दोट याने कि पूरी जो क्यों की स्वेस लोगवे कि है और आय करो तो गृतने कुपस्यारम यहां व्हक्तु क्वरपेंट को ब्रप्रो इतर्व मंतित् सक्राइब तो बहुत अच्छी वात है अगर आपको नहीं पता कि PRAN नमर हम खहां से लेंगे तो मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूँ आपका जो भी एकाउंट है जिस एकाउंट से आपने सिस्क्रिम को ले रखा है उस एकाउंट से आपका बैरेंस डेटेक्शन होता होगा तो आपको नहीं पता है तो मैं आपकी जानकारी के लिए बता रहा हूं कि आप इस PRAN नमर को कहीं भी नोट कर लिए इसका फोटो ले लिए कुछ भी कर लिए अपने पास रखिए क्योंकि इसकी जरूरत आपको पढ़ने वाली है लिकने आप घबराने के बाद नहीं है अगर सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं तो चलिए दोस्तों फटावर्स से जो वीडियो को स्टार्ट कर लेता हूं मैं उस्षे ब्राम से मुर आप देख रहे हैं आपका अपना ही यूटूब चैनल स्मार्ट पॉइंट आपको ऊपन कर लेनिये यह वाली स्टार्ट डिंक मुलेगा आपको वीडियो के नीचे डिस्करप्सन बॉक्स में बैल्क देधिया है आप लिंक पे क्लिक करेंगे तो यसस्टार्ट पर आप अब आप साथ हैं पर आपको दो आ tomar द्याटी संहीं प्र तुघना की देख सकत नबरनेны पस्ते हैं니다 मैंने आपको अभी बताया था आपको मिल जाएगा अपने एक उपने एकाउंट केinar नाही आपको यहाँ पर नहीं आपको यहां पर बिना भी देखने को मिल जाएगास तो सबसे यहां पे हम पहले दे रहा है अपना PRAN सेक्ट करना है कि कार्ड हासा होता है कैसा दिखता हैसा फे यहां पर यहां पाको स्फेक्ट करेंगे और यहां पर आपको क्षोग्रा वाले डाला है यह पर capture कैसे डालना है hang Etsy 43 5 दे रखा है तो यहाँ पर पडलना है निगे कि 43 में आपर डालदी है मैंने हकाठाइग्ष में ब्लीन क्लिक कर देना थाकी आपको कुल कार्ड दिखा, किस 형त से हैं , तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, सेम पेन कार्ड की तरह होता है, यहाँ पर आपको देख रहा होगा, मैं कोई भी चीज इसमें हैड नहीं करता हूँ, आप आरहम से देख सकते हैं, तो यहाँ पर इस तरीके से आपको अपना कार्ड देख जाएगा, यहाँ पर आपको फर् not cheaper और नंडली दिख जाएगा आप पांचएर के पांचर मिलना कि देभी को पांचएर कोई जाएर तक, तक तो बात हो गई अपने card की अगर आप इसे download करना चाहरे हैं तो यहाँ पर download as PDF आरा तो इस पर आप click करके एक वारी जो है और जो अपना download भी कर सकते हैं तो यहाँ पर देखें नीचे download हो गया है तो same यही download हुआ है आप चाहें तो इसका print निकलवा सकते हैं इमिनेट भी करा सकते हैं pen card की तरह है आप इसे अपने पास रख सकते हैं तो यह बात हो गई हमें card देखने की कि हम अपना card कैसे देख पाएंगे कि हमारा जो card है वो कहां पर है हमारे घरा करनी पहुचा है तो तो अब हम बैक चलते हैं और अगला step आपको दिखाते हैं क्या क करना रहेगा यहां पर बैक आ जाने के बाद आप जो है इस पेज़ पर आ जाएंगे तो यहां पर एक वारे क्लिक करेंगे और उसी पेज़ पर हम द्वारा से आ जाएंगे तो हम फिर से यहां पर फिर से सिलेक्ट करते हैं क्लिक here to with PRAN पर और यहां पर पर PRAN नमबर जो है हमने और यहां पर हम सब्सक्राइब करेंगे तो हम फिर से नेक्स्ट पेज़ पर चले जाएंगे और यहां पर आप देख सकते हैं आपको यहां पर पूरा statement देख जाएगा सबसे पहले तो यहां पर आपको इपनी डिटेल लिए दिखने को मिल जाएगी और यहां पर आ कि आपकी कौन सी डेट में स्टार्ट होई यहाँ पे आप देख सकते हैं पी आरे एन जनरेशन डेट दिख रही है आपको 16 दिसंबर 2017 को यह हमने स्टार्ट किया था डेट अब बर्द आ रहा है सेविंग अकाउंट नमबर आ रहा है बैंक भी आ रहा है कौन सी बैंक से हमने रखा है तो यहां पर सारी डिटेल आपको यहां पर देखने को मिल जाती है इसके नीचे आएंगे तो यहां पर आपको देख जाएगा आपका टोटल एमांट यहां पर कितना पेड हो गया है तो यह आपको यहां नीचे सो कर देगा जैसे कि आपको देख रहा है 15,136 रु यहां पे देख रहा होगा यहां पे देखिए अपरेल को पेड हुई है फिर 11 जून को हुई है और उसके बाद जो जुलाई में यह दो किस्ते कटी है यानि कि हमारा जो है पिछला डिव एमाउंट था तो यहां पे इसने काटा हुआ है तो उसका जो है हमसे पैनल्टी लगा उसका यहां पर बात करते हैं आप देख सकते हैं चाहे तो यह पर बटो यहां पर लोग पास priRAN नमबर नहीं है या वो नहीं ढूर पा रहा है अपने statement में कि PRA number क्या होता है हमें कैसे मिल पाएगा हमारे बताने के बाद भी अगर वो confused है नहीं ढूर पा रहा है कोई दिक्कत नहीं तो यहाँ पर आप उनको select करना है यहाँ नीचे वाले पर जिल लोगों पास PRA number नहीं है तो यहा bank का account number डालेंगे जिस bank से हमने कराया हुआ जिस account से हमारा कट रहा है तो हम भो भी यहाँ पर डाल देंगे और जो है इसके बाद यहाँ पर date of birth आप से पूंछेगा तो आपकी account में registered date of birth वो आपको यहाँ पर select करनी है तो यहाँ पर हमने date of birth भी select कर ली अब इसके बाद फि तो PRAN number नहीं डोड़ पा रहे हैं तो उनको कोई confusion हो रहा है तो इसलिए जो है मैं उनको भी बता दे रहा हूँ यहाँ पर total करके डालेंगे 46 प्लस 7 51 यह मैंने डाल दिया अब यहाँ पर संबिट पर click करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं without PRAN number के भी हम जो अपना card देख सकते हैं जैसे सेम अभी आपको PRAN number डाल के दिखाया था सेम उसी तरीके से है तो आप देख सकते हैं वोई card हमारा open हो के आया है तो यहाँ पे कोई issue नहीं है अगर आपके पास PRAN number है तब भी नहीं है तब भी तो आप इस तरीके से भी आप ले सकते हैं अपनी partial detail थ देखिए अगर आपके पास PRAN number नहीं है तो इस तरीके से जैसे मैंने अभी बताया है यह पहले अपना card आप download कर लीजिए इसमें आपको PRAN number आपको मिल जाएगा देखिए यहाँ पे यह लिखा हुआ है permanent retirement account number इसे बोलते हैं तो यहाँ पे यह वाला आप अपना note कर लेकिन मैंने आपका टायम बचाने के लिए लिंक जो है नीचे description box में दे रखे हैं आप जब किलिक करेंगे तो इस पेज पर आजाएंगे तो इस पेज पर आने बाद आप जो है सबसे पहले यहाँ पर PRAN number अपना डालेंगे और उसके नीचे आपको date of birth का यहाँ पर दे रहे हैं उसके बाद जो हम category select करेंगे तो अगर आप नया मंगाना चाह रहे हैं तो आप new PRAN card request पे रहने दीजी अगर आपका खो गया है तो आप read dispatch पे कर सकते हैं और अगर उसका status बगएर देखना चाहते हैं तो यहाँ पर view request status पे आप देख सकते हैं जो आपने request की है उसका status क्या कह रहा है प्रोसेसिंग में है dispatch हुआ है कि नहीं सब कुछ यहाँ पे देख सकते हैं इसके वाद जो यहाँ पर capture आ रहा है इसका total करके हमको यहाँ पर डालना है 17 प्लस 4 आ रहा है तो यहाँ पर जो हम 21 डालेंगे और इसके वाद जो verify PRN पे क्लिक करेंगे यहा यहाँ पर आपके सामने एक मैसे जाएगा OTP हमारे पास आ चुका है और नीचे यहाँ पर आ गया प्लीज एंटर OTP PIN तो यहाँ पर हम उसे एंटर कर देंगे इसके बाद आपको जो है दौए दौबारा से संबेट पर क्लिक कर देना अगर आपको किसी कारण से OTP नहीं मि दिखा देगा कि आपका किस नाम से कार्ड है और यहाँ पर आपको बता भी रहा है तो इस पर आपको कार्ड बेज दिया जाएगा और यहां पर कुछ नहीं करनाएं आपको के रिफ़ करना है तो यहां पर आपसे कुछ चारज कटेगा जैसे कि आपको दिख रहा होगा यहां पर आपको प्रिंटिंग चारज 45 लुपय पतल त्चीस पैसे करतेगा सर्विश्ट टेक और इसके बाद जो है नीचे आएंगे नीचे आके यहां पर हमको एक make payment का मिल जागे लेकिन इससे पहले हमें जो है कि यह check box दिख रहा होगा इसको हमको check कर देना है चेक करने एक बाद जो हम make payment पे click करेंगे तो यह gateway payment की तरफ चला जाएगा और यहां पर आपको दिखा देगा तो यहां पर जो है कुछ charges है gateway payment का वो आपको show कर देगा जैसे कि आपको दिख रहा होगा net ranking से अगर आप करते हैं तो 60 पैसे कटेगा प्लस GST चार्ज कटेगा डेविट कार से करते हैं तो 0.80% कटेगा प्लस GST चार्ज कटेगा और credit कार से करते हैं तो 0.90% प्लस GST तो सबसे सस्ता यहां पर internet banking का जी दे रहे हैं यानि कि किवल 60 पैसे प्लस GST कटेगा तो हम यहां पर proceed पे click करेंगे और proceed पे click करने एक बात जो है यहां पर gateway payment आएगा हम internet banking को ही select करेंगे उसमें charge कम दिखा रहा था तो यहां पर credit card, debit card, debit card प्लस ATM pin और सबसे नीचे मिल जाएगा आपको internet banking तो हम यहां पर internet banking select करेंगे और यहां पर यूको बैंक हम select करेंगे क्योंकि मेरे पास यूको बैंक का account है तो मैं यूको बैंक यहां पर select कर लेता हूं और make payment पे click करेंगे तो यहां पर आप देख सकते हैं processing के बाद जो है हमारा यह redirect उसी side पे आ गया है और यहां पर आपको payment की receiving मिल गई है यह अब इसका आप एक वारी अपने पास screenshot या print out ले लिजिए तो मैं save print पी कर ले रहा हूं और यहां पर जो है इसका print out जो है अपने पास save कर ले रहा हू future के लिए क्योंकि क्या है इसमें हमारे पास सारी detail है transaction detail भी है acknowledgement number भी है तो हमारा यह payment receipt जो है download हो चुका है अब यहां पर हमें कुछ नहीं करना है यहां पर क्या करना अगर आप check करना चाहें अपना तो यहां पर transaction reference number यह जो आ रहा है इसे आपके एक वारी अपने पास copy कर ल और अब हम यहां पर select करेंगे view request status पर इस पर select करेंगे और यहां पर capture डालेंगे 96 प्लस पांच टोटल हुआ 101 verify PRN पर करेंगे तो यहां पर जो आपको देखिए status दिखा देगा अभी यहां पर pending आ रहा है आपको यहां पर दिखा रहा है acknowledgement number आपका यह है request app क्या आपने किया है तो यहां पर आपने request किया है print APY PRN card का यानि कि यह आपका print होके आपके घर पे पहुंचेगा request receipt date आपकी यह आ रहा है यह status अभी pending आ रहा है amount आपका जो है वो इतना आ रहा है यह सब कुछ आप यहां पर देख सकते हैं इसके बाद जो है अभी यहां पर आपका छूटा नहीं इसलिए यहां पर आपको कुछ नहीं करने देगा जैसे आपको छूट जाएगा यहां पर तो यहां पर आपको दिखा देगा कौन सी डेट से छूटा है और कौन सी डेट में आपको मिला है यह सब कुछ यहां पर आगए आपको दिखा देगा अभी यहां पर आपका status जो है pending आ रहा है लेकिन कोई दिखकर नहीं है यह लगवग pen card की तरह एक अपते कंदर आपके घर पे आ जाएगा तो यहां पर आपने देख लिया कि मैंने आपको पी आरे नंबर के थूरू सारा statement, card निकालना, card एपलाई करना सब कुछ आपको यहां पर करके दिखाया है आप जैसे चाहें वैसे आप अपने card को यहां पर देख सकते हैं card घर पे physically मंगाना चाहें तो मंगा भी सकते हैं सब कुछ मैंने आपको पारिकी से इस वीडियो में समझाने की कोसिस की है इसके बाद आपको कुछ नहीं करना है यह आपका फिजिकली card जो है आपके घर पे डिलीवर हो जाएगा जैसे pen card आता है वैसे सेम यह भी आ जाएगा जैसे मेरे पास आता है मैं आपको इसका unboxing करके भी दिखाऊ हुआ बस यहां पर थोड़ा सा चार्ज आपको प्रेंट करना पड़ता है अगर आप डिजिटल कोपी रखना चाहते हैं तो मैंने दिखाई दिया है वैसे आप डाउनलोड कर लीजिए और आप जो है उस पर लेमिनेट वगएरा करा के भी अपना रख सकते हैं तो आयोग दोस्तों इस वीडियो की जंकारी से आपने समझ दिया होगा कैसे स्टेट्मेंट देखना कैसे इसे फिजिकी लिए घट्पे मंगाना है उम्मीद है दुस्तों वीडियो पसंद आया होगा फिलाल के लिए दुस्तों इसे लाइक से जरूर कर देना और अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्क्राइब करके जाना साथ में बाइल आइकों दबादेना जिससे आने वाले वीडियो हमारे आपको तरंद मिल सकेंगे क्यों हम आपके लिए ऐसी वीडियो लाते रखते हैं तो चलिए दूस्तों मिलते हैं जल्दी नेक्ट वीडियो में मुश्काल दूस्तों